हेलो दोस्तों मैं हूँ विकास और ट्रांस्पोर्ट अड़ा में आपका स्वागत करता हूँ और आज आपके लिए लेके आया हूँ एक न्यू वीडियो जो की है विशब के सबसे बड़े उद्योगपती बिल गेट्स की लाइफ के बारे में और वो कौन सी कार यूज करते ह हैं तो यह सब आज हम आपको वीडियो में बताएंगे दोस्तों सो बिल गेट्स का जब पूरा नहीं में दोस्तों हो है विलियम हैंडी गेट्स सो माइक्रोशोफ नामक कंपनी के सैशन स्थापक तथा अध्यक्स हैं इनका जर्म 28 अक्टोबर 1955 को वासिंग्टन के एक उच मध्यम वर्गे परिवार में हुआ इनके पिता का नाम विलियम हैच गेट्स तथा माता का नाम मेरी मैक्स वेल था पिता एक परतिश्चित वकील तथा माता एक बैंक के विवस्ता मंडल की सदश्या थी वर्ष 1975 में बिल गेट्स ने पाल एलन के साथ वी सबसे बड़ी स्रेनी के उद्दमी माने जाते हैं तथा भी बिल गेट्स की अलोचना उनके वेपार रनीतियों के लिए की जाती रही है और 32 साल पूरे होने के पहले ही 1987 में उनका नाम अरब पतियों की फोब सुची में आ गया और कई साल तक वो इसी सुची में पहले स्थान पर बने रह यानि की 1760 अरब रुपे बिल गेट्स माइक्रोशोफ्ट के चेर्मेन है जिसका साल 2010 में कारोबा 63 बिलियन डॉलर और मुनाफ़ा करीब 19 अरब डॉलर का रहा बिल गेट्स सम्रित घर से थे और स्कूल में उन्होंने 1600 में से 1590 नंबर पाए थे और पढ़ाई के दोरान ही क 31 वर्ष की उमर में करोड़ पती बन कर दिखाऊंगा और 31 वर्ष में अरब पती बन गए वह विलासिता पुरवक नहीं रहते लेकिन वह व्यवस्थित जीवन जीते हैं डेड़ एकड़ के उनके बंगले में साथ बैडरूम जिम स्विमिंग पूल थीटर आदी हैं 15 साल प ब्रिज टेनिस और गॉल्प के खिलाड़ी विल गेट्स और अपने तीन बच्चों के लिए अपनी पूरी जादा छोड़ कर नहीं जाना चाते क्योंकि उनका मानना है कि अगर मैं अपनी संपती का एक परती साथ भी उनके लिए छोड़ दू तो वह काफी होगा उन्होंन प्राणवे में उन्होंने अपने कई सेर्स बेच दिये और एक ट्रस्ट बना लिया जबकि उन्होंने दो जार में अपनी तीन ट्रस्टों को मिलाकर एक कर दिया और पूरी पारदर्चता से दुनिया भर में जुरुत मन्त लोगों की मदद करने लगे बिल गेट्स की कमी एका दिखारी वेवर्श्टिक नीती और परतिस सर्पदा उन्हें बार बार विवादों में देखेलती रही हैं 16 साल तक अरब पतियों की सुच्ची में नंबर वन पर रह चुके हैं बिल गेट्स चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं यह कौन सी कार यूज करते है बिल गेट्स के पास पॉर्स 959 कूपे है जिसे गेट्स 959 के नाम से भी जाना जाता है इस कार कर लिमिटेड एडिसन है जिसकी दुनिया भर में केवल 230 यूनिट्स ही बेची गई हैं और 1987 में इस कार की किमत दो लाक पचिस हजार डोलर थी करीब डेड करोड थी और जीरो से सो किलोमेटर की रफ्तार पकड़ने में इसे तीन सेकंड का समय लगता है तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसे लगी हमें कॉमेंट में जरूर बताएं थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो